कि यूपी एल्टी ग्रेट टीचर्ल मेथ्वाटिक्स एंटीजेटी पेष्टी में सिल कॉंप्लेक्स एनलाइस से यह वीडियो का नमबर है 43 कॉंप्लेक्स एनलाइसिस में टोपिक से हमारा एनलाइटिक फॉंक्शन पर डिपेंड कुछ कुछन दे रहे हैं एनलाइटिक फॉंक्शन a हार्मोनिक फॉंक्शन शेटिफाई दा फॉर्मिल डिफेंश्यल एक्विशन इस डिफेंश्यल एक्विशन को सेटिस्फाई करता है इनकी देल तो यू अपॉन डल जेट देल जेट वार इकल टो जेरो यह इसकी कंडिशन्स होती है एक टाइप का कुश्यन जनरली हमने फॉर्म बता दिया है किस तरह से हार्मोनिक फॉंक्शन आता है अब इसमें यह बताना बगी है कि कैसे फॉंक्शन निकाला जाता है अभी अससे पहले बताना जाएंगे पोलर फॉर्म ऑफ काची रिमेन इक्विशन पोलर फॉर्म ऑफ काची रिमेन इक्विशन जनरली काची रिमेन इक्विशन हो अगरती है दैल्यू अपॉन ईक्स X equal to del b del b upon del y and del u upon del y equal to minus ka del v upon del x यह होती है काची रामेन केशन्स, इसकी इसकी पर पर प्रोलड फोर्म लेगे तो del u upon del r equal to 1 upon r del v upon del theta and 1 upon r del u upon del theta equal to minus ka del v upon del r ठीक है यह होती है पॉलर फॉर्म ठीक है यह जनरल फॉर्म था और यह पॉलर फॉर्म है नेक्स्ट कुश्टन जैसे कोई कुश्टन से इसे सटिस्फाइद फंक्शन यह है कुश्टन यू एकल टू एकस क्यों मैंस का थेरी एकस बाइचियु स्कॉरर मैंदस का 3 x squared 3 y squared plus 1 प्लस लेज भानिए हां मॉनिक फंक्शन इस इस एह थार्मानिक फंक्शन यह एक हर्मोनिक कुछन है, find analytic function उसका analytic function find गहنا है, ठीक है, इस a harmonic function find the analytic function तो फिटेसंटें एकनू है,ß now audio. अमसिते कि मैसरे का 3x2, यह बिशांद कि मुझंडेची स्कायर है, यह अदेज, logr antisements क्युम्हार को सद्धार्य gu дел auf g statements यह एक निकालेंगे, यह ह déb남 servant hp. देज हम फेल भी सैंगे, आंदो अधिक पर भी इच निकाल लेंगे, रहेंगे मानास का 6x-6 Del to u upon del y squared लिखा लेंगे मैंस का 6x-6 Del to u upon del x squared plus स्कादल 2 u upon del y squared is equal to i जाएगा 0 hence यह लीडिजिज़्ा सेटिस्फाइट अलब आप्लास-laplus equation Hence सेटिस्फाइट एलला आप्लास equation function then it is a harmonic function तहीं harmonic function है अब उसके बाद जो quantities हती है अब हमको analytic function निकालना है analytic function कैसे निकाला जाएगा देखिएगा analytic function निकालने के लिए कोची रिमेनी क्यूशन के लिए कोची रिमेनी क्यूशन के लिए क्या होता है डियू अपॉन डिया है इससे हम वाई की वेल्यो फाइंड कर लेंगे वाई आजएगा तो function को घुट हमारे पास कुषज्टन वाओ लडए हैं तो वी फाइंट कर लिए जाएगा जैङो य्ट कि डेलवी अपॉन डेलव इकका टू है थेरी अकस्कार मानेस का 3126 ठीक है तो डेलवी इकका्टो होजागा थेरी अकस्कार मानेस का 3126 एंटो डेलवी इंट्रिकेशन कर तो वी इकल्ट वाजगा देंगे तो वी इकल्टो आजएगा थे एकस्क्राइव मायश का 3YQY3 प्लस का 6XY कोई कॉइशेंट लगा सकते हैं जैसे सी इसे कॉइशेंट है ठीक है तो यहां हो जाएगा वेकल्टू थेरी एकस इसकार वाई इसका वाई क्यों 6xy प्लस C बी आ चुका है जो आ चुका है तब फोर अनलाइटिक फंक्शन के लिए फंक्शन एवजर्ट इकल्टो होगा फंक्शन एवजर्ट एकल्टो यू प्लस आई वी के फॉर्म में होगा यू एंड बी की वैल्वी है पर पूट कर देंगे यू हुआ प्लस का आई बी का वैल्यू है थेटी एक्स स्कार वाई माइनस का वाई क्यू प्लस का 6xy प्लस C इस तरह से अनलाइटिक फंक्शन निकल जाता है झाल था के टा मिल्ड़न का वाईटीयू